Hello friends, welcome to my channel Medical Study Point. I hope you all are doing well. Rhesus system. So another important system जो है वो है rh system या फिर rhesus system. Similarly जैसे कि रेड सेल मेम्ब्रेन्स पर एंटीजन प्रेजेंट होते हैं ए बी, ए बी और ओ, ऐसे ही एक और एंटीजन प्रेजेंट होता है R H antigen red cell membrane के ऊपर, जिसको हम बोलते हैं रीसस एंटीजन या फिर रीसस फैक्टर। वैसे तो आर एच एंटीजन बहुत सारे होते हैं, जैसे कि capital C, small C, capital E, small E और D, but the most important जो एंटीजन है वो है R H D. So D ही डिटरमाइन करता है rhesus system को या फिर रीसस फैक्टर को। So 85% of people have this antigen. 85% लोगों में ये आर एच एंटीजन प्रेजेंट होता है, तो हम इनको बोलते हैं आर एच पॉजिटिव। और सिमिलरली जिसके पास ये एंटीजन प्रेजेंट होगा वो उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ नहीं बनाएगा। और 15% बचे हुए लोगों में ये एंटीजन नहीं होता, इसलिए वो इस एंटीजन के अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बनाते हैं, जिनको बोलते हैं आर एच नेगेटिव। सो जिनके पास आर एच एंटीजन है वो है आर एच पॉजिटिव और जिनके पास नहीं है वो है R H negative. R H negative are capable of making anti rhesus antibodies. So R H negative people वो हैं जो कि एंटी रीसस एंटीबॉडीज़ बना सकते हैं। जब बाहर से कोई भी R H positive blood R H negative में एंटर हुआ तो एंटीबॉडीज़ उसके अगेंस्ट बन सकती है। Stimulate them in certain circumstances, example in pregnancy. But कुछ ही कंडीशंस है जिनमें ये कंडीशन स्टिमुलेट होती है, जैसे कि प्रेगनेंसी। सो डायग्राम में आप एग्जाम्पल दे सकते हैं, जैसे कि आर एच पॉजिटिव फादर है जिसके पास आर एच एंटीजन है, आर एच नेगेटिव मदर है जिसके पास आर एच एंटीजन नहीं है। सो मेटिंग के बाद अगर मदर प्रेग्नेंट होती है और उसका जो बेबी है वो आर एच पॉजिटिव हो जाता है, सो आर एच पॉजिटिव का जो बेबी ब्लड, बेबी का जो ब्लड है वो आर एच पॉजिटिव है और वो मदर की ब्लड स्ट्रीम में अगर एंटर हो गया डिलीवरी के टाइम पर, तो क्या होगा कि जो R H positive blood cell है वो आर एच एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस कर देंगे मदर के अंदर। सो मदर के अंदर क्या हो गया, एक ट्रांसफ्यूजन रिएक्शन हो गया। आर एच नेगेटिव मदर थी और आर एच पॉजिटिव बेबी था, दोनों का ब्लड मिक्स हुआ और एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस हो गई। सो उससे क्या होगा, मदर की ब्लड स्ट्रीम में एंटीबॉडीज़ रहेंगी। जब नेक्स्ट प्रेगनेंसी होगी तो अगर दोबारा से बेबी क्या होता है, पॉजिटिव होता है, बेबी का ब्लड आर एच पॉजिटिव होता है, सो एंटीबॉडीज़ पहले से ही मदर के ब्लड में प्रेजेंट है उस बेबी के लिए, आर एच पॉजिटिव ब्लड के लिए। सो नेक्स्ट टाइम क्या होगा, नेक्स्ट प्रेगनेंसी में ट्रांसफ्यूजन रिएक्शन हो जाएगी और वो जो एंटीबॉडीज़ मदर के ब्लड में ऑलरेडी बन गई हैं आर एच पॉजिटिव बेबी के लिए, वो आर एच पॉजिटिव बेबी के ब्लड को किल कर देंगी, उसके सेल्स को किल कर देंगी और हीमोलिसिस या फिर हीमोलिटिक रिएक्शन कोज हो जाएगी। सो इस तरह से ये भी एक सिस्टम है rh system. और इसको प्रिवेंट करने के लिए प्रेगनेंसी में एक रोगम इंजेक्शन दिया जाता है जो कि इम्यूनोग्लोबुलिन इंजेक्शन होता है। सो किसी और वो एक लेटर अलग डिफरेंट पार्ट हो गया है।
एंड सो इसलिए दो टाइप के ब्लड ग्रुप है, एक है ए बी ओ और एक रीसस। तो दोनों ब्लड ग्रुप हमारे ब्लड ग्रुप को डिटरमाइन करते हैं। फॉर एग्जांपल मेरा ए बी ओ सिस्टम है ओ, तो अगर ओ के rhesus system है मतलब उसके पास आर एच एंटीजन है तो वो उसका ब्लड ग्रुप होगा पॉजिटिव, और अगर उसके पास आर एच एंटीजन नहीं है तो उसका ब्लड ग्रुप होगा नेगेटिव। इट मीन्स मेरे पास अगर आर एच पॉजिटिव है, एंटीजन है, तो मेरा ब्लड ग्रुप होगा O positive. So I hope ये वीडियो आपको समझ आई हो, एंड प्लीज़ अगर समझ आई so like, subscribe and share my channel. Thank you for watching.